डॉक्टर इरशाद खानम स्वागत करती हूँ आप सभी का आपकी अपने YouTube channel iLawTalks पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, वर्तमान समय में स्वास्थ्यकर्मियों के ऊपर लगातार हमले किए जा रहे हैं। कभी उनके ऊपर थूका जाता है, कभी पथराव किया जाता है और कभी उनके साथ मारपीट की जाती है। स्वास्थ्यकर्मियों पर होने वाले हमलों के लिए कई बार समझाइश देने के बाद, मशवरा देने के बाद भी इन अपराधों को नहीं रोका जा सका है। यही कारण है कि केंद्रीय कैबिनेट ने 123 साल पुराने महामारी अधिनियम जो है उसके अंदर संशोधन किया है और संशोधन करके इस एक्ट में ऐसे अपराधियों को, ऐसे आरोपियों को जो कि स्वास्थ्यकर्मियों पर हमला कर रहे हैं, ऐसे अपराध करने वाले को अपराध को संज्ञेय और गैर जमानती अपराध घोषित किया है। गैर जमानती अपराध का मतलब है कि थाने पर उनकी जमानत नहीं होगी, न्यायालय के माध्यम से ही उनकी जमानत होगी और वो भी न्यायालय के ऊपर निर्भर करता है कि वो ऐसे व्यक्तियों को जमानत दे या ना दे। इस संशोधन के द्वारा अब सज़ा का प्रावधान भी अधिकतम सात वर्ष तक की कारावास और जो जुर्माना है वो भी अधिकतम पाँच लाख रुपए तक का हो गया है। अगर हम इसके जांच की प्रोसेस की बात करें तो पुलिस अधिकारियों को ऐसे मामले की जांच 30 दिवस के भीतर 30 दिन के अंदर करनी होगी और इस जांच प्रोसेस में पुलिस को ये बताना पड़ेगा कि जिस व्यक्ति के अपने अपराध किया है, जो आरोपी है, उसने इस अपराध को कारित किया है। यहाँ पर आरोपी के ऊपर ये डिपेंड करता है कि वो सिद्ध करे खुद को कि उसने कोई अपराध नहीं किया है। जो जांच की प्रोसेस है वो ये सिद्ध करेगी कि ये अपराधी है और अपराधी खुद अपने आप को बेगुनाह साबित करेगा। ये इसमें एक संशोधन किया गया है। अगर हम इसकी पनिशमेंट की बात करें तो हमला करने वालों पर अगर कोई व्यक्ति हमला कर रहा है तो हमले की जो सज़ा है वो तीन माह से लेकर पाँच वर्ष तक की है और अगर उसमें जुर्माने की बात करें तो पचास हज़ार से तो दो लाख रुपए तक का जुर्माना उसमें है। यदि हमला ऐसा किया जाता है जिससे कि गंभीर चोट कारित की जाए तो ऐसी कंडीशन में छः माह से सात वर्ष तक का कारावास हो सकता है और जुर्माना एक लाख से पाँच लाख तक का हो सकता है। यदि हमलावर डॉक्टर या स्वास्थ्यकर्मियों के मकान पे, क्लिनिक पे, उनकी गाड़ियों में कोई तोड़फोड़ करता है या कोई नुकसान पहुंचाता है तो उसकी कीमत उतनी वसूली जाएगी जो वर्तमान समय में जो उस वस्तु की कीमत है उससे दोगुनी।
तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि ये संशोधन किए गए हैं पुराने अधिनियम में और इस संशोधन के माध्यम से स्वास्थ्य कर्मियों के पे होने वाले हमलों को कम करने का प्रयास किया जा रहा है। ये संशोधन अधिनियम जो है, ये तभी लागू होगा जब राष्ट्रपति इस पर अपनी अनुमति आज्ञापित कर देंगे, यानी कि साइन कर देंगे। जिस दिन वो सिग्नेचर हो जाएगा, उस दिन से ये अधिनियम लागू हो जाएगा। कोई भी राज्य इस अधिनियम को महामारी के समय में लागू कर सकता है और ये अधिनियम कब तक लागू रहेगा? जब तक के महामारी उस राज्य द्वारा घोषित की गई है और जब तक राज्य उस महामारी को ख़त्म करने की घोषणा नहीं करता है कि हमारी यह महामारी ख़त्म हो गई है, जैसे ही महामारी ख़त्म होगी वैसे ही ये अधिनियम भी समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा स्वास्थ्यकर्मियों के हमले के ऊपर था, उनको बचाने के लिए क्या प्रावधान संशोधन किया उसके ऊपर था। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, लाइक, कमेंट्स और शेयर करिए। साथ ही साथ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।